यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की जो न्यूज़ है वो बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट है। यदि आप भी online payment Google Pay, PhonePe या जो भी पेटीएम वगैरह यूज़ करते हैं तो उन सभी के लिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ है। क्योंकि दोस्तों कई बार आप सभी ने देखा होगा ट्रांजैक्शन करते वक्त कोई भी एक फ़ोन नंबर में जो ना अंक मिस्टेक होने से किसी दूसरे के खाते में रुपये चले जाते हैं, तो अब वो अगर दूसरे के खाते में चले जाते हैं तो रिफंड हो सकते हैं। ये एक मेन न्यूज़ है। पेमेंट करने के बाद आए मैसेज से मिले P P B L number को रखें सुरक्षित। ऑनलाइन पेमेंट गलत हो जाए तो घबराए नहीं। एक आठ zero zero one two zero one seven four zero पर करें शिकायत, वापस मिलेंगे आपके गए हुए पैसे 48 घंटे के अंदर। अगर आपसे कभी गलत खाते में ऑनलाइन पेमेंट हो जाए तो घबराए नहीं, इस राशि को भी वापस पा सकते हैं। इसके लिए हेल्पलाइन नंबर पर शिकायत दर्ज करने के बाद आप खाते से संबंधित बैंक में जाकर जिस भी बैंक में आपका खाता है वहां फार्म भरना होगा और शिकायत पेमेंट होने के तीन दिन के भीतर ये शिकायत करनी होगी। देश में पिछले कुछ सालों में DIGITAL PAYMENT जो ना प्रचलन इसका बढ़ा है और पिछले चार सालों से देश में जमकर लोग यूपीआई का लेन देन कर रहे हैं। इस लेन देन के दौरान चूक सामने आ रही है। जल्दबाजी में यूपीआई पेमेंट गलत नंबर पर हो जाता है, यानी कोई भी मैंने जैसे आपको बताया कि गलत नंबर पर पेमेंट हो जाती है और किसी दूसरे के खाते में जो ना बैंक अकाउंट चला जाता है। अनजान व्यक्ति के पास रकम पहुंचने के बाद लोग सामने रुपये लेने के वापस लेने जुकर रुपये दोस्तों मैं अगर बात करूं दूसरे से सामने से वापस लेने से जो ना तरीके समझ में नहीं आते और भटकते रहते हैं। एडवोकेट जतिन कुमार ने बताया कि यूपीआई पेमेंट के दौरान सावधानी बरतने की ज़रूरत है। अगर गलत नंबर पर पेमेंट हो जाए तो सबसे पहले जी जो नंबर दिया गया अठारह सौ एक सौ बीस सत्रह चालीस, इस पर शिकायत दर्ज कराए तुरंत और इसके बाद अपने बैंक में जाए जिस बैंक में खाता और वहां फार्म भरकर जानकारी दे। अगर बैंक इस शिकायत को दोस्तों मना कर देता है तो आप ईमेल आईडी पर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ईमेल आईडी आपकी है दोस्तों bank I N G G O M B U, दोस्तों ये आपकी ईमेल आईडी आपको देख दिखाई दे रही है, banking ombudsman dot R B I dot O R G इस डॉट इन पर इस जो है ना ईमेल आईडी पर आपको अपनी शिकायत भेजनी है। ये आपके दोस्तों एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा, अगर पेमेंट गलत हो जाती तो 48 घंटे के अंदर आपको शिकायत इसमें करनी होगी। मैसेज को डिलीट नहीं करे। अब जो मैसेज आपके पास जो ओटीपी वगैरह जो भी मैसेज आता है कि आपने इतने रुपये ट्रांसफ़र डेबिटेड कर दिए, क्रेडिट कर लिए, उसको डिलीट न करें। आरबीआई ने नई गाइडलाइन जारी की है जिसके अनुसार अगर गलती से किसी के अकाउंट में पैसे चले जाए तो 48 घंटे के भीतर रुपये रिफंड हो सकते हैं। नेट बैंकिंग यूपीआई से पेमेंट करने के बाद फ़ोन पर मैसेज प्राप्त होता है जिसे डिलीट न करें। इस मैसेज में पीपीबीएल नंबर होता है जो रुपया रिफंड लेने के लिए ज़रूरी मदद कर सकता है। गलत लेन देन से संबंधित स्क्रीनशॉट ले ले जो आपका मैसेज है, चाहे आपका जी पे यानी गूगल पे हो, फ़ोन पे हो, पेटीएम या फिर यूपीआई ऐप के कस्टमर केयर सपोर्ट में आप फ़ोन कर इसकी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तो अगर आपसे भी गलत पेमेंट हो जाती है तो दोस्तों घबराए नहीं, शिकायत करें इस नंबर पर और तुरंत अपने बैंक में जाकर शिकायत वहाँ पे दे। अगर बैंक आपकी सुनाई नहीं करता तो ईमेल आईडी मैंने आपको बता दी है, ये banking ombudsman dot R B I dot O R G dot in, यहाँ पर आप शिकायत करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना दोस्तों, क्योंकि बहुत सारी गलतियाँ अब इस तरीके से सामने आ रही हैं। इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।